एक बार फिर हमारे अतिथियों से आपकी मुलाकात कराता हूँ। सौरभ सिंह जी हैं जो कि पूर्व विधायक हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नरेंद्र सोनी जी हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, और सतेंद्र भदौरिया जी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं। सर, अभी आपने देखा, चर्चा तो चल ही रही थी और ब्रिज बन चुका है, ब्रिज पर सवाल उठ रहे हैं। तो जब ये काम पूरा हो गया उसके बाद फिर सवाल उठ रहे हैं। हमारी जिम्मेदारी तो ये बनती है ना कि हम जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, पार्टी का प्रतिनिधित्व करते हैं। यदि कोई ऐसी प्लानिंग्स है, कोई ऐसी योजना है कि जो कि ठीक नहीं रहेगी शहर के लिए, लोगों के लिए, क्यों ना उसे पहले ही रोकवा दिया जाए।
देखिए, समस्या ये नहीं है कि कौन रोक पाएगा, समस्या ये है कि जैसे आपने इसका बनाया Madhya Pradesh का भविष्य कटनी से, कटनी जिले की तरफ से मैं कहना चाहता हूँ कि कटनी को क्या मिला Madhya Pradesh से। हम कटनी वासी लगातार, हमारे दो बड़े भाई हैं, बगल में सतना और एक जबलपुर। पहले जब 1998 में 27 मई को हमारा जिला बना, लगभग 20-25 वर्ष हो गए, तब से आज तक हम लोगों को किनारे रखा गया है। जब भी कुछ देने का नंबर आता है तो बड़ी मुश्किल से यहाँ मिलता है। मेरा कार्यकाल रहा 2014 से 18, उपचुनाव में मैं जीत के आया था। उस समय हमें बड़ा उम्मीद थी कि हम कटनी के लिए बहुत कुछ कर पाएंगे। विपक्ष में था, भाजपा की सरकार थी, माननीय मुख्यमंत्री जी के पास कई चक्कर लगाए, वो उन्होंने हमारे क्षेत्र पे कोई ध्यान नहीं दिया। मतलब हमारे क्षेत्र में और कटनी ज़िले में सबसे बड़ी समस्या पानी की है। हमारा जो मेरा विधानसभा है बहोरीबंद, वो मूलतः कृषि आधारित क्षेत्र है और सिंचाई की कोई व्यवस्था नहीं है। चार पांच ब्रिटिश टाइम के डैम बने हुए हैं, दो डैम तीन डैम हम लोग ने सैंक्शन कराए, पर जो डैम मंजूर होता है, कार्य योजना बनती है, मालूम पड़ता है ठेकेदार ने छोटा सा डैम बना दिया, तो उसका उद्देश्य ही पूरा नहीं होता है। आप हमारे नरेंद्र सैनी जी हैं, बहोरीबंद के सरपंच संघ के अध्यक्ष हैं, आप इनसे पूछिए कि हमारे यहाँ पे धान का रेट क्या है, कितना एकड़ लिया जाता है धान?
धान 18 कुंटल पर एकड़ लिया जाता है, वहीं जबलपुर में 22 कुंटल प्रति एकड़ लिया जाता है।
मतलब आप ये समझिए कि कटनी का बॉर्डर है सिहोरा, इस खेत में
ऐसा तो नहीं कि जो पैदावार है यहाँ की जमीन बहुत ज़्यादा उपजाऊ ना हो।
नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ योजनाओं का तरीका है। मतलब एक खेत इस लकीर के इस पार है, बहोरीबंद में पड़ेगा या कटनी जिले में पड़ेगा, तो उस पर एक एकड़ में अठारह कुंटल सरकार खरीद लेती है, और उससे एक खेत बगल में, मतलब मीटर नहीं इंच का दूरी होगा, वहाँ बाईस कुंटल एकड़ सरकार लेती है धान। तो जो हमारे साथ कटनी के साथ होता है, स्कूल में मास्टर नहीं है, अस्पताल में डॉक्टर नहीं है, सड़कें बनती हैं उसके बाद उनको खोदा जाता है, उनमें नाली, उनमें पाइपलाइन डाली जाती है।
जनता ने पंद्रह महीने आपको ही मौका दिया था, तो क्या स्कूल में टीचर्स बड़े थे कुछ?
जी बिल्कुल, आप समझिए, देखिए कोई भी कार्य आप करते हैं तो जब आप मकान बनाते हैं तो पहले नींव डालते हैं, धीरे धीरे करके उठता है, लेंटर का नंबर सबसे आखिरी में आता है। तो जब स्टार्ट हुआ, मशीनरी टाइट हुई, हम लोगों ने लाइन लाइन अप करने का प्रयास किया, पंद्रह महीने में सरकार गिर गई। अब बार बार कहते हैं हमारे भाजपा के मित्र कि आपने कर्जा माफ नहीं किया। सत्ताईस लाख किसानों का, मैं बोल रहा हूँ पचास हज़ार हुआ, पच्चीस हज़ार हुआ, अगर एक भी किसान का कर्जा माफ हुआ, मतलब वचन में नीयत साफ थी। हमारे मुख्यमंत्री जी ने जो कहा वो करने का पूरी ईमानदारी से प्रयास किया। पर अगर आप किसी बच्चे को इंजीनियरिंग पढ़ने निकालिए, डालिए, चार साल का इंजीनियरिंग का कोर्स है और आप एक साल में उसको निकाल दीजिए, बोले यार तुम इंजीनियर नहीं बन पाए। जब चार साल वो पढ़े तो आपको उस पर मैंडेट पे लेना था ना, चार साल पढ़ने देना था, पाँच साल हमको कार्य करने देना था, आपने बीच में गिरा दिया। तो कुल मिला के कटनी में जो कटनी जिले की समस्या है, अब हमारे यहाँ पानी की बहुत बड़ी समस्या है।
नरेंद्र जी, जिक्र हुआ कि सरकार गिरा दी, बीजेपी तो बोलती है चले गए चले आए, गिराई नहीं है,
गिराई गई है।
देखिए ऐसा है कि कहने वाला विषय गिराई या नहीं गिराई वो सबने देखा। उससे पहले माननीय नरोत्तम मिश्रा जी कह रहे थे कोरोना है, सिर्फ कांग्रेस का कोरोना हुआ है, कोरोना नहीं डरोना है। और उसके बाद आए दो साल तक इतना लंबा लॉकडाउन रहा, लोगों का पलायन हुआ। हमारे यहाँ पर
लेकिन लेकिन Madhya Pradesh उन प्रदेशों में है जो कि पूरे दुनिया में स्थिति बनी हुई थी, देश में बनी हुई थी, Madhya Pradesh ने कम समय में कंट्रोल किया है।
Madhya Pradesh में कंट्रोल करने का दूसरा कारण है, अपने यहाँ जनसंख्या और क्षेत्रफल का अनुपात इतना ज़्यादा है, जनसंख्या कम है कि यहाँ फैलेगा नहीं। उत्तर प्रदेश, बिहार, जहाँ पे बसी हुई बसाहट है वहाँ पे जल्दी स्प्रेड होगा। अब यहाँ हमारे यहाँ एक ग्राम पंचायत में चार गांव हैं और दूरी दो दो किलोमीटर है, तो स्वाभाविक रूप से अगर आपने हल्ला कर दिया, नहीं निकलना, आदमी समझ गया। सरकार ने कोरोना कंट्रोल नहीं किया, सरकार विफल रही। जनता अपने पैदल चल के आई है, जनता अपने खर्चे पर रही है, जनता मर गई है, पर सरकार ने कहीं कोरोना कंट्रोल नहीं किया। गलत बात। जनता खुद खुद जनता ने कोरोना को कंट्रोल किया और आज भी जो उभर रहे हैं, हमारे कटनी जिले का राजस्व इंदौर के बाद सेकेंड नंबर पे था और उतने राजस्व के बाद हमको कभी नहीं मिला। एक पुल जो आदरणीय पूर्व महापौर जी ने बोला, एक पूर्व सुकीर्ति भैया ने बोला, भाई हमारे यहाँ पे हो ही नहीं रहा विकास, पूरा विकास। पहले हमारा ऐसा आधा विधानसभा दो सतना में थी और दो जबलपुर में थी, तो पूरा विकास हर चीज हमारे बड़े भाई लोग ले गए। हमारे यहाँ हो क्या रहा है? हमारे यहाँ कटनी इकलौता ऐसा शहर है जो कब का नगर निगम था और आज दिनांक तक वो नगर निगम सिकुड़ता जा रहा है। हम फंस गए हैं। हमसे आप राजस्व लेते हो, खदानें हैं हमारे यहाँ पर, हमारे खदानों से सबसे ज़्यादा राजस्व जाता है लगभग मान के चलिए, और जो डीएफ का फंड है पूरे प्रदेश में बढ़ता है। देने का नंबर आता है तो सड़क भार्गव जी के पास वहां जा रही है, माननीय मुख्यमंत्री जी के पास विदिशा में जा रही है, अलग अलग रैली में जा रही है। फंड हमारे यहाँ से जा रहा है और बराबर बढ़ता है। भाई जहाँ पे सीधा सा नियम है, जहाँ दोहन हो रहा है, जहाँ प्रदूषण हो रहा है, जहाँ के लोग परेशान हो रहे हैं, उनको मिलना चाहिए। दिक्कत
सत्येंद्र जी, फिर सवाल ये उठता है कि कांग्रेस क्या कर रही है? यहाँ से जनरेशन होता है पैसे का, बाहर चला जाता है।
कांग्रेस अपने तरीके से जितना है आवाज़ उठा रही है। अब सरकार तो बीजेपी की है।
सशक्त तो आवाज बनना होगा ना फिर जनता की।
देखिए इसमें थोड़ा सा हम लोग के साथ धोखा हुआ।
तो सस,
धोखा ये हुआ कि कांग्रेस ने दो घरानों पे बहुत ज़्यादा भरोसा किया, कांग्रेस पार्टी ने, और दोनों घराने फिर बीजेपी में चले गए। तो उनको जो यहाँ जब करने का समय था कांग्रेस और जनता वालों के साथ, तो उस समय दोनों घराने हमारी पार्टी छोड़ के चले गए।
तो पार्टी आकलन नहीं कर पाई पहले से।
देखिए कमी पार्टी में नहीं है। अब एक जमाने पे आ, कोनिका की रील आती थी, बहुत चलती थी कैमरे में, और एकदम से वो चिप आ गई, सिस्टम चेंज हो गया। तो जब सिस्टम चेंज हुआ तो उस बात को आप समझ नहीं पाए।
दरअसल दरअसल देखिए देखिए जनता ने आपको मौका दिया, आपके नेता आगे रहे और आपने बड़ी आसानी से कह दिया कि निकल गए वो।
नहीं नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूं जनता ने मौका दिया, कांग्रेस को दिया, बीजेपी को दिया। अभी अपन आप बात कर रहे हैं Madhya Pradesh का भविष्य कटनी से, तो कटनी के लोगों की जो सोच है, हर आदमी डॉक्टर नहीं, हर आदमी इंजीनियर नहीं है, उसका वो लेवल नहीं है कि वो जवाब दे। वो उसकी सामने सड़क बनी, वो बहुत खुश हुआ, मालूम पड़ा सड़क फिर से खुद गई, अब क्या खुश हुआ? पानी में हैंडपंप में रेजर पाइप नहीं है, बगल में जबलपुर में फ्लाईओवर मेट्रो बन रहा है, हमारे यहाँ पे स्कूल में टीचर नहीं है।
अच्छा ये बताइए आप, मैं सोनी जी से जानना चाहूँगा, कितने आंदोलन किए ये जो समस्याएं बता रहे हैं? फ्लाईओवर बनना शुरू हुआ था, बन के खड़ा हो गया, पाइपलाइन डलना शुरू हुई, कितने आंदोलन किए कांग्रेस ने?
कांग्रेस ने बहुत आंदोलन किए हैं।
कितने साहब?
देखिए आंदोलन कांग्रेस ने अपनी जगह पर्याप्त की है। मैं जिला पंचायत में था उस समय, और ये कि यहाँ पे उपभोक्ता फोरम का कोर्ट बन रहा था, एक हमारे कलेक्ट्रेट के बगल से एक रोड गई हुई है, और माननीय उस समय प्रभारी मंत्री शायद मोती कश्यप जी थे, तो उनने उस रोड पर एक वो डिसाइड कर दिया कि कोर्ट इस पे बनेगा, रोड सीधी हो गई। तो मैंने वहाँ आपत्ति करी कि मैंने कहा भैया हम लोगों को इस बात पे आपत्ति की कटनी जिले को आप कहीं भी कोर्ट या कुछ भी बना दे रहे हैं, बहुमत पे फैसला होता है, जब बहुमत पे फैसला होता है तो हम लोग चुप हो जाते हैं। आप समझिए लगातार भाजपा का बहुमत ज्यादा रहा तो कोई भी विषय जो आप चर्चा में सदन में लाइए चाहे यहाँ नीचे के फोरम पे लाइए, बहुमत से निर्णय होना है। अब हम तीन लोग हैं, वहां तीस लोग हैं, तो निर्णय क्या आएगा? निर्णय उनके पक्ष में आएगा। आप ये बोलिए आंदोलन नहीं हो रहा तो गलत है।
तो साहब बहुमत ज्यादा जाता है बीजेपी का, क्या कांग्रेस अपनी बात नहीं रख पाती कि कांग्रेस की बात को लोग नहीं समझ पाते? लोग क्यों चुन लेते हैं बीजेपी को?
क्या है, इनसे झूठ अच्छे से बोलते बनता है। भाजपा वालों से जितना अच्छा झूठ बोलते हैं उस झूठ में जनता आ जाती है, और कांग्रेस वालों से झूठ बोलते नहीं बनता।
तो फिर ये,
इसलिए कांग्रेस कामयाब नहीं हो पाती और इनके झूठे वादों में आके जनता वोट दे देती। वोट के बाद फिर क्या मिलता है जनता को? कुछ नहीं। हमारे यहाँ तो लोग खेती के लिए छोड़िए, पीने के लिए पानी नहीं हमारी क्षेत्र में।
क्या आगे भी ऐसा ही होगा?
अब ये सरकार के भरोसे तो हमको लगता है ऐसा ही होगा। लोग पाँच पाँच किलोमीटर पानी लेने जा रहे हैं पीने के लिए। खेती तो खैर हमारे यहाँ हरियाली देखने को नहीं मिलेगी पूरे रीठी क्षेत्र में, आप चले जाइए।
नर्मदा नहर यहाँ से निकल रही है, पानी जा रहा है रीवा को, हमारे लोग आके देख लेते हैं कि हाँ यहाँ से नहर जा रही है, बस।
देखिए, आपकी जो योजना है, आप योजना क्या बना रहे हैं, आपने बोला पशुधन को संभालना है। कोई आदमी आज की तारीख में गांव में पशु नहीं बांध रहा है, आदमी दूध लगाने के बाद छोड़ दे रहा है। हाईवे से लेके गांव तक अब एक हम लोग किसानों की समस्या हो गई है कि हमारे पास ढोर आवारा है, रात को फेंसिंग नहीं हुई, आदमी खेत में नहीं बसा तो खेती नहीं होनी। दूसरी समस्या ये हो गई है पानी और बिजली। बिजली का जो टाइमिंग होता है, हमको रात के समय बिजली दी जाती है। अब रात के समय किसान कितने बिजली लगा देगा, लाइट में पानी लगा लेगा। चार घंटे छः घंटे की हमारी शिफ्ट हो रही है। शहर का जो आबादी का टाइम है वो 24 घंटे लाइन देते हैं आप गांव में, और जहां मेन पानी की आवश्यकता है खेती में, वहां आप आठ घंटे की बिजली दे रहे हैं। तो कटनी के साथ जो सौतेला व्यवहार हो रहा है और जो एक सामान्य लोगों के साथ सौतेला व्यवहार हो रहा है, कभी आप मेडिकल कॉलेज की घोषणा करते हैं, फिर आप बजट में नहीं लाते हैं, जो बड़ा नेता है, जो वजनदार है, आप वहां ले जा लेते हैं।
सोनी जी, ये जो आरोप लग रहे हैं, क्या आगे लग रहा है आपको अब जो सौतेला व्यवहार के आरोप लगा रहे हैं अब रुक जाएगा ये?
अब हम लोग संघर्ष थोड़ा और ज़्यादा करेंगे, हो सकता है रुक जाए।
वो बोल रहे हैं ना <laughs> आपके भदौरिया जी, समझा नहीं पाते ठीक से, जनता तो उधर चली जाती है। इस
नहीं, इस बार जनता भी समझ रही है और हम लोग समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं।
बार आप कोशिश कर रहे हैं।
जी जी।
आबादी भी हो गई बहुत ज़्यादा। <laughs>
तो साहब चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे चर्चा करने के लिए।